नमस्कार। कुछ भी काम करते हैं, कभी सफलता मिलती है, कभी असफलता मिलती है, कभी बार बार असफलता भी मिलती है और कभी सफलता भी मिलती है। तो हताश, जब असफलता मिलती है ना, तो हताश, उदास और निराश हो जाते हैं। मन से धीरज खत्म हो जाता है, धैर्य खत्म हो जाता है, निराशा आ जाती है। तो ध्यान रखना कि असफलता भी आपके जीवन का हिस्सा है। जब एक राजा निराश हताश हो गया था तो कैसे एक भिखारी ने राजा को असफलता से लड़ना सिखा दिया। एक बार एक राजा अपने जीवन में युद्ध लड़ते लड़ते हताश, उदास और निराश हो गया। वो युद्ध लड़ने जाता, कभी उसे सफलता मिलती, कभी उसे असफलता मिलती। जब असफलता मिलती तो वो बहुत हताश, उदास, निराश हो जाता। वो अपना धैर्य खो देता था। वो मन ही मन सोचता कि यार मैं इतनी मेहनत करता हूँ, फिर भी मुझे असफलता क्यों मिलती है। राजा रोज अपनी दरबार की तरफ जाता, एक भिखारी को देखता। एक भिखारी रोज एक मूर्ति के सामने भिक्षा मांगता। राजा रोज जाता और रोज उस भिखारी को देखता, रोज वो भिखारी सुबह उस मूर्ति के सामने भीख मांगता। एक दिन राजा ने अपना रथ रोका और भिखारी से पूछा कि तुम्हें पता है कि मूर्ति तुम्हें कुछ नहीं देगी, फिर भी तुम इस मूर्ति से रोज भिक्षा मांगते हो, तुम ऐसा क्यों करते हो? तो भिखारी राजा से कहता है कि हे राजन, मैं इस मूर्ति से भिक्षा मांगने की प्रैक्टिस करता हूं, प्रयास करता हूं। मुझे पता है कि इस मूर्ति से मुझे कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन ऐसे करने से मेरे मन में धैर्य पैदा होता है, मेरे मन में निराशा नहीं आती है। वो कहता है कि जब मैं किसी घर में भिक्षा मांगने जाऊंगा और जब उस घर से मुझे भिक्षा नहीं मिलेगी तो उस वक्त मैं निराश नहीं होऊंगा, उस वक्त मैं अपना धैर्य नहीं खोऊंगा। भिखारी कहता है कि मैं रोज 150 घर में भिक्षा लेने जाता हूं, मुश्किल से मुझे 20-25 घर में भिक्षा मिलती है, बाकी घरों में मुझे भिक्षा नहीं मिलती है, बाकी घरों से मुझे भगा दिया जाता है। लेकिन मैं अपना धैर्य नहीं खोता हूं, लेकिन मैं निराश नहीं होता हूं। किस वजह से? इस वजह से मैं रोज ये प्रयास करता हूं इस मूर्ति के सामने कि मुझे भिक्षा दो, लेकिन मुझे पता है कि यह मूर्ति मुझे भिक्षा नहीं देगी, फिर भी मैं हताश, उदास, निराश नहीं होता हूं। तो राजा उस भिखारी की बात को समझ गया और राजा के मन में वापस उत्साह और जोश आ गया। राजा को भी समझ में आ गया कि जीवन में हमेशा सफलता नहीं मिल सकती है। राजा को यह समझ में आ गया था कि जीवन में कभी-कभी असफलता भी मिलती है, कभी-कभी आपको दुख भी मिलती है, कभी-कभी आपको हताशा भी मिलती है। लेकिन राजा को समझ में आ गया कि जब असफलता मिले ना तो धैर्य नहीं खोना चाहिए, तब निराश नहीं होना चाहिए।